नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका फेर्सक्लाउड में तो दोस्तो यूक्रेन को लेकर दुनिया की दो महासक्तियां अमेरिका और रूस में हालात बेहत तनाव पूर हो गए हैं और रूस और अमेरिका समय नाटो देशों के बीच यूरोप के पस्चमी मोर्चे पर जोड़दार घिराबंदी भी चल रही है और रूस के यूक्रेन पर हमले की चेतावनी के बीच अमेरिकी नौसेना की पंडुब्बी रूसी जलचेतर में घुस गई हैं और दुनिया में सबसे ज़्यादा परमाडु हत्यारों से लैस अमेरिका और रूस के बीच अब यूक्रेन को लेकर लकीरे खिच गई हैं और रूस ने अरोप ये लगाया है कि अमेरिकी परमाडु पंडुब्बी ने उसके इलाके में घुस पैट की है तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जो चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रस कर लें तो चलिए दोस्तों बिना आपका समय बरवात किये वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं यूक्रेन को लेकर दुनिया की दो महा सक्तियां अमेरिका और रूस में हाला बेहत तनाव पूर हो गए हैं और रूस और अमेरिका के बीच जहां यूरोप के पस्चिमी मोर्चों पर जोरदार घेरे बंदी चल रही थी वहीं बाइडन की सेना ने अब पूर्वी मोर्चों प और भी अपनी हरकत तेज कर दी है और अमेरिकी राष्टपत की रूस के यूक्रेन पर हमले की चेताउनी के बीच अमेरिकी नौसेना की परमाड़ उपन डुब्बी रूसी जल्चेतर में घुज गई है और इससे रूस भड़क गया है और दोनों देशों के बीच जल्चेतर में घुज पैट की है और जब रूसी युद्पोत ने अमेरिकी पन डुब्बी से सताय पराने को कहा तो उसने अंदेखा कर दिया और इसके बाद रूसी नौसेना ने अमेरिकी पन डुब्बी के खिलाब विशेश कारवाही की और रूसी नौसेना की इस हरकत क अमेरिकी पंडुब्बी ततकाल तेजी से रूसी समुद्री लाके से भाग गई और इस गटना से भढ़के रूस ने अमेरिका के रच्छा अतासे को तलब किया है और इस हरकत के प्रतियागा किया है वहीं अमेरिका ने रूस के इन आरोपों को थारिज कर दिया है वहीं रूसी मीडिया के मुताबिक अमेरिकी पंडुबी की या घुस्पैट कुरील दीप समू के पास हुई है जो जापान के पास इस्तित है वहीं रूसी नवसेना इसी लाके में इन दिनों सैने अभ्यास कर रही है और इसी दीप पर दृतिये विश्वयुद्ध के बाद रूस ने कबजा कर लिया था लेकिन जापान इस पर अपना दावा करता है वहीं अमेरिका अपनी वर्जिनिया क्लास सम्मरीन का इस्तेमाल ज्यादा तर अंटी सम्मरीन युद्ध और खुफिया जानकारी कठा करने के लिए करता है और इसी बीच अमेरिकी राष्टपती जो बाइडन ने रूसी राष्टपती ब्लादमीर पुतिन से करीब 62 मिनेट तक चली बादचीत के बाद जोरदार कारवाई की चेतावनी दी थी वहीं अमेरिकी राष्टपती जो बाइडन ने रूस को ये चेतावनी दी है कि अगर वा यूक्रेन पर आक्रमण करता है तो अमेरिका और उसके सहयोगी देश कठोरता के साथ उसका जवाब देंगे और रूस इसकी भारी कीमत को भी चुकाएगा वहीं अमेरिका ने अपने हजारों की तादात में सैनिको को अप पोलेंड और रूस से सटे अन्य नाटो देशों में तैनात कर दिया है परमाडू सक्ति से चलने वाली फास्ट अटेक वरजिनिया क्लास की पंडूब्यां टाम हाग क्रूज मिसाइलों से लैस होती हैं वहीं स अमेरिकी नौसेना में इन्हें लास एंजिलिस क्लास पंडूब्यों के जगहे पर कमीशन किया गया था और इस क्लास की पंडूब्यां अमेरिकी नौसेना में 2060 से 2070 तक सर्विस में रहेंगी और अमेरिकी नौसेना ऐसी 66 पंडूब्यों के निर्माड की योजना पर कारे कर रहा है जिसमें से 19 अभी एक्टिव हैं जबकि 11 पंडुब्यों को बनाया जा रहा है और इसके अतरिक्त अमेरिकी नेवी ने 6 पंडुब्यों का और आडर दिया हुआ है वहीं अब आप लोगों का क्या कहना है रूस और यूक्रेन के विवाद पर कमेंट में जरूर बताएं और लाइक चेर सब्सक्राइब परके गंटी वाले बटन को जोर प्रस करें काकि डिफेंस से जुड़ी खबरे तूटे नहीं सभी खबरे आप तक पहुचती रहें धन्यवाद उतर आपे डिफे गली विहाद duyर मेंatore ठीकर से मुत시고